डियर फ्रेंड्स, ये है आपका असाइनमेंट नंबर वन और माह है सितंबर का, गणित है आपका टेंथ क्लास का जो असाइनमेंट है, ये है आपका जिसका आंसर मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। और आराम से इसको देखिए, समझिए। और आपके असाइनमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके छत्तीसगढ़ माध्यम से जो आपको लिए तैयार किया गया है, ये बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए, तो इनको ज़रूर पढ़ें। आपके एग्ज़ाम्स के जो पॉइंट ऑफ व्यू से है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए क्वेश्चन है, आप आराम से देख सकते हैं इन क्वेश्चंस को। अब हम इसके आंसर्स को देखते हैं फटाफट, जो भी इसके सॉल्यूशंस होंगे वो मैं बताता हूँ आपको कैसे करना है आपको। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के। तो पहले क्वेश्चन में है, if divisor is three x square minus two x plus two, quotient is x plus one and remainder is three, then find the dividend. आपको डिविडेंड निकालना है, तो डिविडेंड का सीधा सा फॉर्मूला होता है जो वही वाला भाजक भाज्य और भाज्य शेषफल वाला। तो इसमें dividend is equals to divisor into quotient plus remainder. तो डिविडेंड क्या हो जाएगा, डिवाइजर जो होगा आपका वो कोसेंट यानी कि आपका जो शेष जो आएगा आपका आंसर और प्लस रिमाइंडर जो शेषफल होगा वो। तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं जो जो आपको दे रखा है, तो डिवीज़र इंटू कोसेंट जो आपको समीकरण को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपको दो दे, एक तो डिवीज़र दे रखा है एक्स प्लस वन और कोसेंट दे रखा था x three x square minus two x plus two. इसके बाद में इसको जब सॉल्व करेंगे और एडिंग करेंगे इसको, यानी सॉल्व करेंगे तो आपको जो फाइनल आंसर मिल जाएगा वो three x cube plus x square plus five जो है वो आपका डिविडेंड हो जाएगा। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो find the value of की k in quadratic equation nine x square minus k x plus sixteen equals to zero if roots are equal. तो इसमें आपको जो है के की वैल्यू निकालनी है, हमेशा ये क्वेश्चन आता है तो इसको जरूर तैयार करना है आपको। तो इसमें क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको दे रखी है तो कंपेयरिंग करनी है। इसमें जो आपको एक स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c, जो कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्म होता है, इससे कंपेयर करना है आपको। और कंपेयर करेंगे तो आपको ए की वैल्यू जो है यहाँ पे नाइन मिल रही है, ऊपर वाले समीकरण को देखेंगे तो ए की वैल्यू क्या है नाइन, एक्स के साथ क्या है नाइन। ठीक है, इसी तरह से आप देखेंगे जो बी के साथ में क्या है, तो बी के साथ में देखा है आपने माइनस के है, और उसके बाद में सी कॉफिशिएंट जो है आपका यानी कि कॉन्स्टेंट है वो है सोलह। तो इनको रखना है और फिर आपको इक्वेशन के रूट्स फाइंड आउट करने हैं। तो बस इनको आपको b square minus four a c वाला फॉर्मूला लगाना है, यानी कि उस जगह पे इसको रखना है। तो b square minus four a c की जगह जो जो ए और बी की और सी की वैल्यू है उनको रख देना है, तो के की वैल्यू आ जाएगी twenty four and minus twenty four, दोनों ही वैल्यू आएंगी आपके, क्योंकि के स्क्वायर है और जब रूट रूट लेते हैं तो कोई भी वैल्यू पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही आती है। तीसरा क्वेश्चन है, find the quadratic equation whose roots are six plus root five and six minus root five. तो इसमें आपको क्या करना है, we know that, आपको सोल्यूशन ऐसे ही करना है अपने एग्जाम में तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। We know that if m and n are the roots of an quadratic equation a x square plus b x plus c equals to zero, then the sum of the roots is m plus n. तो प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट यानी कि मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा एम इंटू एन, और सम क्या होगा एम प्लस एन जो लिखा हुआ है। तो then the quadratic equation becomes x square minus m plus n into x plus m into n equals to zero. ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा जो कि आपको सिखाया गया था। इसके बाद में here is the Here it is given that the root of quadratic equations are, तो वहाँ पे m और n की वैल्यू दे रखी है, एक पॉजिटिव में एक नेगेटिव में। अब इनको क्या करना है, आपको वहाँ पर पुट कर देना है। पुट करने पे आप जब इसको सॉल्व कर देंगे तो जब सॉल्व करेंगे पूरा तो ही आपको आंसर मिलेगा इसका x square minus twelve x plus thirty one equals to zero. ये आपका आंसर आना चाहिए था। तो ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है वो बनेगा, ठीक है, जिसके रूट्स ये आपको सिक्स प्लस रूट फाइव और सिक्स माइनस रूट फाइव दे रखे थे। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो यहाँ पर for what value of k system of equation five x minus seven y minus five equals to zero and two x plus k y minus one equals to zero having unique solution बताना है आपको। तो दो इक्वेशन है आपके, दोनों इक्वेशंस को बना करके कंपेयर कर लेंगे इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर से, वही a plus b plus c वाला जो अभी हमने ऊपर बात करी थी। अब इसमें यूनिक सॉल्यूशन के लिए हमें पता है a one upon a two is not equals to b one upon b two. तो इसी तरह हम इसकी वैल्यूज़ रख देंगे ए वन और ए टू की, बी वन और बी टू की। तो यहाँ पे के की वैल्यू जो है नॉट इक्वल टू आ जाएगी माइनस फोर्टीन अपॉन फाइव, ठीक है, ये आंसर आ गया आपका। इसके बाद में पाँचवें क्वेश्चन की बात करें, सॉल्व करना था नॉट यूजिंग ग्राफिकल मेथड, यानी कि ग्राफिकली इसको सॉल्व नहीं करना है। तो आपके पास दो इक्वेशन दे रखी है, तो इन इक्वेशन को आपको पहले सबसे पहले लिखना है। लिखने के बाद में आपको इन इक्वेशंस को क्या करना है, पक्षांतरण करना है, या फिर बोल सकते हैं हम जो साइड चेंज कर देनी है, तो y की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फोर। इसी तरह आप जब दूसरे इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो वहाँ पर जब या y की वैल्यू फोर रख देंगे तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी वन। तो यहाँ पर आपके पास जो वैल्यूज़ हैं वो आ जाएंगे x की वन और y की फोर। आप आराम से देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। इसके बाद में छठा जो लास्ट क्वेश्चन था, इसमें आपको एक इक्वेशन दे रखी थी, इसको सॉल्व करना था। तो सॉल्व करने के लिए क्या है, इसका एलसीएम लेना है आपको। सबसे पहले नीचे वालों का एलसीएम लेना है, जो साइड में है उसको साइड में रखिए। एलसीएम लेने के बाद में जो इक्वेशन है बहुत सिंपल हो जाएगी। जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास जो आंसर आ जाएगा सॉल्व करने के बाद इक्वेशन को, वो x equals to five and minus one upon five आ जाएगी। तो आशा करता हूँ आपको मैथमेटिक्स का सोल्यूशन भी मिल गया होगा। इसी तरह से हमने और भी आपके जो भी सोल्यूशन है उनको प्रोवाइड कर दिया है। आप बने रहें इस चैनल पे और कमेंट करते रहें, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने देंगे हमारी तरफ से। Thank you very much for watching this video till the end.